गंभीर आर्थिक संकट से जूझ रहे पड़ोसी मुल्क Pakistan को इस स्थिति से उबारने के लिए IMF सैद्धांतिक तौर पे सहमत तो हो गया है, लेकिन अमेरिका ने ऐसी शर्त रख दी है कि Pakistan के हलक में निवाला अटक गया है कि आखिरकार वो करे तो क्या करे। क्या है उसकी स्थिति और Pakistan कैसे इससे निपटेगा, मैं आपको बताऊंगा। मैं हूं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए। दरअसल इस समय Pakistan की माली हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है और उससे 10 से 12 बिलियन डॉलर की ज़रूरत है, जिसमें से 8 बिलियन डॉलर उस आई IMF से वो चाह रहा है और इसके लिए सैद्धांतिक तौर पे IMF तैयार भी हो गया है। वो अपनी टीम भी भेज चुका है Pakistan और इस पर बातचीत चल रही है। लेकिन अमे IMF में अमेरिका का बहुत ज़्यादा से है, जो चाहता है अमेरिका वही होता है और अमेरिका इस समय जो है Pakistan की भूमिका से संतुष्ट नहीं है, क्योंकि अफ़गानिस्तान में जो कुछ भी चल रहा है अमेरिका का मानना है कि Pakistan चाहता तो स्थिति से जल्दी निपटा जा सकता है। दूसरी, अमेरिका को गुरेज इस बात को लेकर के है कि जो सीपेक का प्रोजेक्ट है, जिसको ओ बी ओ आर भी बोलते हैं, वो चाइना जो है उसके चक्कर में, चाइना के कर्ज जाल में Pakistan फंस गया है और उससे 60 बिलियन डॉलर वो कर्ज ले चुका है। लिहाजा अमेरिका ये कतई नहीं चाहता कि IMF जो भी उसको कर्ज दे उसका उस, उस पैसे का वो इस्तेमाल चाइना को जो है कर्ज अदायगी के लिए करे। तो पहली उसने शर्त IMF ने ये रखी है कि एक तो हम जानना चाहेंगे कि किससे आपने कितना कर्ज लिया है और जो पैसा हम आपको दे रहे हैं उसका इस्तेमाल आप कहाँ करेंगे। दूसरी शर्त ये रखी है कि आप जो है अपने आर्थिक कार्यक्रम को बदलेंगे, यानी कि Pakistan जो है आर्थिक कार्यक्रम को बदलेगा। कुछ कुछ स्थितियाँ वैसी ही हो रही है जैसे कि साहूकार जब कर्ज देता है तो वो अपने हिसाब से शर्तें थोपता है, वैसे ही अमेरिका और IMF अपनी शर्तें रख रहे हैं। अब Pakistan के लिए दिक्कत ये हो रही है कि वो क्या इन शर्तों को मान ले, क्योंकि उसको ज़रूरत है, और यदि वो कर्ज की अदायगी समय पर नहीं करता है तो फिर वो डिफ़ॉल्टर घोषित हो जाएगा, या चाइना और सऊदी अरब से वो कर्ज ले। फ़िलहाल उसकी माली हालत के बारे में थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा कि उसका जो राजकोषीय घाटा है, फिस्कल डेफिसिट है, वो जो है साढ़े सात परसेंट के आसपास है। चालू खाते का घाटा फोर्टी थ्री परसेंट के आसपास है और जो कर्ज का जाल है वो 30 लाख करोड़ तक पहुंच गया है। जो नए प्रधानमंत्री Imran Khan आए हैं वो इस स्थिति से उबरने के लिए काफ़ी प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने बहुत सारे फिजूल खर्ची घटाई है, गवर्नर हाउसेज को स्पॉट में बदला, टूरिस्ट स्पॉट में बदला और ज़्यादा कर्मचारियों के अपने पीएमओ में कर्मचारियों की संख्या घटाई, न जाने कितने जतन किए, लेकिन स्थिति संभलने का नाम नहीं ले रही है। तो अब देखना यह है कि pakistan आर्थिक संकट से उबरने के लिए क्या IMF और अमेरिका के इन शर्तों को मानने के लिए राजी हो जाता है, क्योंकि एक सुझाव pakistan के विशेषज्ञों ने ये दिया है pakistan को कि जो IMF से कर्ज मिलता है यदि उसकी ऐसी शर्त है तो उसको एक्सेप्ट कर लिया जाए और उसे डेवलपमेंट के काम में लगाया जाए और दूसरी जगह से फंड की व्यवस्था करके कर्ज की अदायगी में इस्तेमाल किया जाए। तो देखते हैं कि pakistan कैसे निपटता है। आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar और उसे सब्सक्राइब कीजिए।